क्या आपने कभी सोचा है कि किस चीज ने औद्योगिक क्रांति को जन्म दिया और दुनिया की प्रगति को प्रेरित किया? खैर, यह सब एक सवाल के साथ शुरू हुआ। हम कैसे अधिक स्मार्ट और तेज काम कर सकते हैं? भाप इंजन में प्रवेश करें। सत्रहवीं शताब्दी के अंत में Thomas Savery and Thomas Newcomen जैसे प्रतिभाशाली दिमाग खदानों से पानी पंप करने के लिए पहले भाप इंजन का निर्माण किया गया। 18वीं शताब्दी में तेजी से आगे बढ़ते हुए जेम्स वॉट्स के सुधारों ने इन मशीनों को कुशल और बहुमुखी बना दिया। भाप इंजन औद्योगिक युग की धड़कन बन गए, कारखानों, ट्रेनों और जहाजों को चलाया। आज जबकि हम तकनीकी रूप से विकसित होने के बाद भाप इंजन की भावना बिजली उत्पादन में बनी हुई है, खासकर बिजली उत्पादन जैसे क्षेत्रों में। इसने नवाचार की नींव रखी और हमारे जीने के तरीके को आकार दिया। इस सफलता के विज्ञान को समझना और आगे बढ़ने के लिए हमारे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करें।